आपके लिए इस वीडियो का पहला प्रश्न है, पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के इस्तीफा देने के बाद निम्न में से कौन राज्य के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं? आपके ऑप्शंस हैं चरणजीत सिंह चन्नी, डॉक्टर अमर सिंह, रवनीत सिंह बिट्टू या फिर सुखबीर सिंह बादल। सही उत्तर है चरणजीत सिंह चन्नी। चरणजीत सिंह चन्नी के तौर पर पंजाब को अपना अगला मुख्यमंत्री मिल गया है। राजभवन में राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने चन्नी को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई। चरणजीत सिंह चन्नी रामदासिया सिख समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार में 16 मार्च 2017 को 47 साल की उम्र में उन्हें कैबिनेट मंत्री बनाया गया था। चमकौर साहिब सीट से चन्नी तीसरी बार विधायक हैं। आपके लिए अगला प्रश्न है, Facebook इंडिया ने किसे डायरेक्टर ऑफ पब्लिक पॉलिसी बनाने की घोषणा की है? आपके ऑप्शंस हैं मनोज अग्रवाल, राजीव अग्रवाल, प्रमोद त्रिपाठी या फिर राहुल सचदेवा। सही उत्तर है राजीव अग्रवाल। Facebook इंडिया ने कहा कि उसने पूर्व IAS अधिकारी और ऊबर के पूर्व कार्यकारी राजीव अग्रवाल को अपना सार्वजनिक नीति निदेशक नियुक्त किया है। वह पद पर अंखी दास की जगह लेंगे, जिन्होंने एक विवाद में फंसने के बाद पिछले साल अक्टूबर में पद छोड़ दिया था। इस भूमिका में अग्रवाल Facebook इंडिया के उपाध्यक्ष और प्रबंध निदेशक अजीत मोहन के अधीन काम करेंगे और भारतीय नेतृत्व टीम का हिस्सा होंगे। आपके लिए अगला प्रश्न है, हिंदू यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका में निम्न में से किस अभिनेता को हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की है? आपके ऑप्शंस हैं अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, अनुपम खेर या फिर अजय देवगन। सही उत्तर है Anupam Kher. Hindu university of America ने अभिनेता अनुपम खेर को हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की है। फ्लोरिडा स्थित विश्वविद्यालय ने 18 सितंबर को यहां एक विशेष कार्यक्रम में एक्टर को हिंदू अध्ययन में पीएचडी की मानद उपाधि प्रदान की। अनुपम खेर ने कहा कि यह उपाधि मुझे हिंदू धर्म के दर्शन, दुनिया की सबसे पुरानी संस्कृति के दर्शन के बारे में बात करने के लिए एक मंच प्रदान करेगी। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय के नाम पर करने की घोषणा की है? आपके ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब या फिर तमिलनाडु। सही उत्तर है मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय अब राजा शंकर शाह के नाम से जाना जाएगा। इसकी घोषणा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जबलपुर में अमर शहीद जनजातीय नायक राजा शंकर शाह और कुंवर रघुनाथ शाह के एक बलिदान दिवस पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए की। राजा शंकर शाह गोंडवाना साम्राज्य के राजा थे। राजा शंकर शाह ने अपनी मातृभूमि को अंग्रेजों से स्वतंत्र कराने के लिए युद्ध का आह्वान किया था। इस संग्राम में कुंवर रघुनाथ ने अपने पिता राजा शंकर शाह का बढ़ चढ़कर सहयोग दिया। आपके लिए अगला प्रश्न है, सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने आरसीसी कंपनी की कमान पहली बार किस महिला सैन्य कमांडर को सौंपी है? आपके ऑप्शंस हैं major Komal, major Priyanka, major Aina या फिर मेजर कविता। सही उत्तर है मेजर आईना। महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देते हुए सीमा सड़क संगठन ने पहली बार अपनी आरसीसी कंपनी की कमान किसी महिला सैन्य अधिकारी को सौंपी है। संगठन की ओर से मेजर आईना को देहरादून की आरसीसी कंपनी की कमान सौंपी गई है। मेजर आईना के नेतृत्व में कैप्टन अंजना, एईई भावना जोशी व विष्णु माया को भी नियुक्त किया गया है। आपके लिए अगला प्रश्न है, इंग्लैंड के निम्न में से किस दिग्गज फुटबॉलर का इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? आपके ऑप्शंस हैं Jack Butland, Jordan Pickford, Nick Pope या फिर जिमी ग्रीव्स। सही उत्तर है जिमी ग्रीव्स। इंग्लैंड के दिग्गज फुटबॉलर और स्ट्राइकर जिमी ग्रीव्स का इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया। उन्होंने चेल्सी के साथ अपने करियर की शुरुआत की थी और डेब्यू मैच में ही गोल दागने में सफल रहे थे। उन्होंने क्लब की तरफ से तब उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर 1961 तक रिकॉर्ड 124 गोल दागे थे। उन्होंने टॉटनहम के लिए 1960 से 1971 तक तीन सौ उन्यासी मैचों में शिरकत किया और इस दौरान दो सौ छियासठ गोल दागे। उन्होंने इंग्लैंड की तरफ से सत्तावन अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में 44 गोल किए थे। आपके लिए अगला प्रश्न है, विश्व बांस दिवस वर्ल्ड बैम्बू डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं 12 मार्च, 20 जुलाई, 18 सितंबर या फिर 24 मई। सही उत्तर है 18 सितंबर। हर साल 18 सितंबर को दुनिया भर में विश्व बांस दिवस मनाया जाता है। बांस धरती पर गर्म, उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय भागों में पाया जाता है और ये एक प्राकृतिक वनस्पति है। बांस का वैज्ञानिक नाम बैम्बूसाइडी है। विश्व बांस दिवस यानी 18 सितंबर को बांस के रोपण के बारे में जागरूकता बढ़ाने, प्राकृतिक संसाधनों और पर्यावरण की रक्षा करने, सतत उपयोग सुनिश्चित करने के लिए मनाया जाता है। विश्व बांस दिवस पहली बार औपचारिक रूप से 18 सितंबर 2009 को बैंकॉक में आयोजित किया गया था। पिछली वीडियो का सवाल था, गुजरात में भूपेंद्र पटेल सरकार के कितने मंत्रियों ने पद एवं गोपनीयता की शपथ ली है? आपके ऑप्शंस थे 12, 10, 20 या फिर 24। सही उत्तर है 24। गुजरात में भूपेंद्र पटेल सरकार के 24 मंत्रियों ने पद एवं गोपनीयता की शपथ ली है। गुजरात में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के पहले भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पूरी सरकार में बदलाव किया है। इस मंत्रिपरिषद में विजय रूपानी के दौर में मंत्री रहे किसी भी नेता को शामिल नहीं किया गया है। गवर्नर आचार्य देवव्रत ने 10 कैबिनेट मंत्रियों, 9 राज्य मंत्रियों और 5 राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार को शपथ दिलाई गई है। भूपेंद्र पटेल ने प्रदेश के 17वें सीएम के तौर पर शपथ ली थी। आपके लिए आज की वीडियो का सवाल है, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने पैन और आधार को लिंक कराने की समय सीमा कब तक के लिए बढ़ा दिया है? आपके ऑप्शंस हैं 31 अगस्त 2022, 31 मार्च 2022, 31 मार्च 2023 या फिर 1 मार्च 2022। अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और Jagran Josh को सब्सक्राइब करें।